दोस्तों, अगर आप भी यजुवेंद्र chahal को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आईपीएल 2022 में सभी टीमें शानदार प्रदर्शन कर रही हैं, लेकिन राजस्थान की टीम इस साल बहुत ही खतरनाक प्रदर्शन करती हुई दिखाई दे रही है। और हाल ही में हुए राजस्थान के कोलकाता के खिलाफ मुकाबले में राजस्थान ने रोमांचक मुकाबले में कोलकाता को हरा दिया, जिसके बाद राजस्थान की टीम को बहुत ही बड़ा फायदा हुआ। चलिए दोस्तों, आपको इस रोमांचक मुकाबले के HIGHLIGHTS के बारे में बताते हैं, लेकिन उससे पहले राजस्थान की टीम इस मुकाबले को jos buttler या यजुवेंद्र chahal में से किस खिलाड़ी की बदौलत जीती है, इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, आईपीएल 2022 के 30वें मुकाबले में आईपीएल की दो बड़ी टीमें कोलकाता और राजस्थान आमने सामने खेलती हुई दिखाई दी। अब जिसमें राजस्थान की कप्तानी sanju सैमसन ने की तो कोलकाता की कप्तानी shreyas iyer ने करी और कोलकाता ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और राजस्थान रॉयल्स की तरफ से jos buttler और देवदत्त पडिक्कल ने पारी की शुरुआत की, जबकि कोलकाता की तरफ से उमेश यादव ने पहला ओवर करा और उमेश यादव ने शानदार शुरुआत करते हुए अपने पहले ही ओवर में महज 2 रन दिए और जिसमें एक रन नो बॉल से आया। तो वहीं jos buttler ने तीसरे ही ओवर में गगनचुंबी शॉट खेलते हुए गेंद को स्टेडियम के पार पहुंचा दिया और उन्होंने उमेश यादव की गेंद पर 100 मीटर लंबा छक्का लगाया और देवदत्त पडिक्कल ने आईपीएल में अपने 1000 रन पूरे कर लिए और 21 साल के पडिक्कल ने 2020 में आईपीएल डेब्यू किया और आपको बता दें कि उस सीजन में 473 रन बनाए थे और वो अभी तक 6 अर्धशतक और 1 शतक लगा चुके हैं। वहीं jos buttler ने अपना शानदार फॉर्म जारी रखते हुए एक और अर्धशतक पूरा कर लिया और उन्होंने 29 गेंदों में चौके के साथ साथ अपनी 50 पूरी कर ली और ये बटलर के लिए इस सीजन का तीसरा अर्धशतक है। तो वहीं सुनील नरेन ने कोलकाता को पहली सफलता दिला दी और नरेन ने अपने दूसरे ओवर की चौथी गेंद पर देवदत्त पडिक्कल की गिल्ली उड़ाई और पडिक्कल ने आउट होने से पहले ही 18 गेंदों में 24 रन बनाए। तो वहीं sanju सैमसन और jos buttler ने मिलकर राजस्थान रॉयल्स के रनों की रफ्तार बरकरार रखी और दोनों तेजी से रन बनाते हुए दूसरे विकेट के लिए 24 गेंदों में 50 रन की साझेदारी कर ली। वहीं jos buttler ने इस सीजन का अपना दूसरा शतक पूरा कर लिया और उन्होंने छक्के के साथ ही 59 गेंदों में अपनी सेंचुरी लगाई और ये उनके आईपीएल करियर का तीसरा शतक है। और उन्होंने अपनी पारी के दौरान 9 चौके और 5 छक्के लगाए और इसके बाद पैट कमिंस अपने आखिरी ओवर में महंगे रहे, लेकिन इसमें उन्होंने और jos buttler का बड़ा विकेट अपने नाम कर लिया और कमिंस ने अपने ओवर की चौथी गेंद पर बटलर को चक्रवर्ती के हाथों कैच आउट करवा दिया और बटलर ने आउट होने से पहले ही 61 गेंदों में 103 रन बनाए और इसके बाद राजस्थान ने रियान पराग के रूप में अपना चौथा विकेट गंवा दिया और सुनील नरेन की गेंद पर पैट कमिंस और शिवम मावी ने बाउंड्री के पास अद्भुत कैच पकड़ा और पराग 3 गेंदों में 5 रन बनाकर आउट हो गए। और इसके बाद 19वें ओवर में करुण नायर 5 गेंदों पर 3 रन बनाकर शिवम मावी का शिकार हो गए और इसी के साथ ही राजस्थान ने 217 रन 5 विकेट के नुकसान पर बना दिए, जिसमें नारायण ने 2, रुसेल मावी, कमिंस ने 1-1 विकेट हासिल किया और 218 रनों के लक्ष्य कोलकाता टीम को दिया गया। और कोलकाता की तरफ से ओपनिंग करने के लिए इस बार नई जोड़ी एरोन फिंच और सुनील नारायण मैदान पर आए और कोलकाता की टीम को इन दोनों खिलाड़ियों से तेज तर्रार बल्लेबाजी की उम्मीद की जा रही थी। और Rajasthan की तरफ से पहला ओवर डालने के लिए ट्रेंट बोल्ट आए और पहले ही गेंद पर सुनील नारायण आउट हो गए, यानी कि रन आउट हो गए। और इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कप्तान shreyas iyer आते हैं और आते ही 2 गेंदों पर 2 चौके जड़ दी और अपनी मंशा साफ तरीके से जाहिर कर दी। और इस ओवर में पूरे 9 रन आए। और इसके बाद दूसरा ओवर डालने के लिए प्रसिद्ध कृष्णा आए और अपनी पुरानी टीम के सामने आए, उन्होंने गेंदबाजी की और इस ओवर में फिर से प्रसिद्ध कृष्णा के खिलाफ shreyas iyer ने लगातार 2 चौके जड़ दिए और इस ओवर में 10 रन आए और shreyas iyer की खतरनाक बल्लेबाजी जारी थी। और वहीं तीसरा ओवर डालने के लिए ट्रेंट बोल्ट आए और ट्रेंट बोल्ट ने इस ओवर में विकेट लेने की कोशिश करी, लेकिन इस ओवर में एरोन फिंच ने अपना आक्रामक रूप धारण करते हुए 2 चौके और जड़ दिए और 8 रन बना दिए। और अगला ओवर डालने के लिए ओबेड मकाय आए और इस ओवर में उन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए मात्र 25 रन दिए। और पांचवा ओवर डालने के लिए प्रसिद्ध कृष्णा आए और इस ओवर में कोलकाता के बल्लेबाजों ने 2 चौके समेत 12 रन बटोर लिए। और पावर प्ले का अंतिम ओवर डालने के लिए रविचंद्रन अश्विन आए और इस ओवर में एक चौका और एक छक्का समेत 14 रन कोलकाता की टीम ने बना दिए। और अगला ओवर डालने यजुवेंद्र chahal आए और इस ओवर में कोलकाता ने 3 चौके समेत 17 रन बटोर लिए। और आठवां ओवर डालने आए ओबेद मैकॉय और इस ओवर में एक चौका और एक छक्का समेत 19 रन आए। और इसी के साथ ही 8 ओवर में कोलकाता की टीम ने 93 रन 1 विकेट के नुकसान पे बना लिए। लेकिन 17वां ओवर करने के लिए आए यजुवेंद्र chahal और इस ओवर में Rajasthan की तरफ से मुकाबला पूरी तरह से झुक गया। और क्योंकि इस ओवर में यजुवेंद्र chahal ने बहुत ही खतरनाक गेंदबाजी करते हुए पहले वेंकटेश को 7 गेंदों पर 6 रन बनाकर आउट किया। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आए शेल्डन जैक्सन और दूसरी तरफ shreyas iyer को 51 गेंदों पर 9 चौके और 4 छक्कों की मदद से 85 रन बनाकर आउट किया और ओवर की चौथी गेंद पर आउट किया। और इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आए पैट कमिंस और पैट कमिंस को पहली ही गेंद पर बिना खाता खोले पवेलियन की तरफ भेज दिया। और बल्लेबाजी के लिए आए शिवम मावी को भी पहली ही गेंद पर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और अपनी हैट्रिक पूरी की और ओवर में मात्र 2 रन देकर अपने 4 ओवर में 40 रन दिए और 5 विकेट हासिल करते हुए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिखा दिया। और इसके बाद 3 ओवर में जीत के लिए 38 रनों की आवश्यकता थी और अब उमेश यादव ने बहुत ही खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए 18वें ओवर में 2 छक्के और 1 चौके समेत 20 रन बटोर लिए और अब जीत के लिए 12 गेंदों पर 18 रनों की आवश्यकता थी। और इस ओवर में ट्रेंट बोल्ट ने मात्र 7 रन दिए और मुकाबले को Rajasthan की तरफ मोड़ दिया। और अंत में 6 गेंदों पर 11 रनों की आवश्यकता थी और गेंदबाजी करने के लिए ओबेद मकॉय आए और ओवर की दूसरी गेंद पर 8 गेंदों पर 8 रन बनाकर शेल्डन जैक्सन को आउट कर दिया। और अब जीत के लिए 9 रन 4 गेंदों में आवश्यकता थी, लेकिन शानदार गेंदबाजी करते हुए ओबेड मैकॉय ने 9 गेंदों पर 1 चौका और 2 छक्के की मदद से 21 रन बनाकर आउट कर दिया उनको और पूरी टीम ऑल आउट हो गई और राजस्थान की टीम इस रोंगटे खड़े कर देने वाले मुकाबले में 7 रन से जीत गई। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि राजस्थान की टीम जिस प्रकार से इस टूर्नामेंट में प्रदर्शन कर रही है, क्या फाइनल में राजस्थान की टीम पहुंच पाएगी या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन में जवाब जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।